जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल के लब आजाद हैं तेरे और एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि NewsClick की सदस्यता ग्रहण करके आप हमारे हाथ मजबूत कर रहे हैं ताकि इसी तरह से हम स्वतंत्र रूप से आपके सामने पत्रकारिता करते रहें, इस सरकार से सवाल करते रहें। और आज दो मुद्दे हैं आपके सामने। मुद्दा नंबर एक, WhatsApp ने मोदी सरकार को अदालत में घसीटा। हम आपको बतलाएंगे कि WhatsApp क्यों सही है और मोदी सरकार गलत क्यों है। दूसरा मुद्दा, Ramdev पर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करने की मांग की इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने। हम आपको बताएंगे कि Ramdev किस तरह से हर लक्ष्मण रेखा को पार कर रहे हैं और शालीनता की हदों को पार करके हमारे डॉक्टर्स की बेइज्जती कर रहे हैं। मगर सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे WhatsApp वर्सेस मोदी सरकार की। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आप उस सरकार पर विश्वास करेंगे, क्या आप उस पॉलिटिकल पार्टी पर विश्वास करेंगे जो आलोचना को देशद्रोह बता दे? क्या आप उस सरकार पर विश्वास करेंगे जो कांग्रेस के एक दस्तावेज को गलत ढंग से पेश करे और जब Twitter उसे मैनिपुलेटेड मीडिया बताए तो Twitter के दफ्तर पर रेड मार दे? क्या आप उस सरकार पर विश्वास करेंगे जो हाथरस में एक मासूम के साथ गैंग रेप और उसका मर्डर होता है और उस परिवार को ही टारगेट करने लगे? आज ये सवाल उठने बहुत जरूरी हैं। और सबसे बड़ी बात, आपको गौर करना पड़ेगा इस सरकार के दोहरे मापदंड पर। मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने आज से करीब नौ साल पहले क्या कहा था, जब उस वक्त की कांग्रेस सरकार ने Twitter पर कुछ हैंडल्स को ब्लॉक किया था। आपके स्क्रीन पर देखिए क्या हो रहा है। Twitter पर कुछ पत्रकारों को ब्लॉक किया जा रहा है जिन्होंने कांग्रेस के खिलाफ कहा। यह तो बहुत ही शॉकिंग है। यह प्रधानमंत्री का 2012 का बयान है और आप क्या कर रहे हैं? आपकी सरकार Twitter पर रेड मार रही है, Twitter के दफ्तर पर रेड मार रही है। और Twitter ने क्या किया था? Sambit Patra, JP Nadda, ये लोग गलत जानकारी पेश कर रहे थे, बस उन्होंने वही किया था।
Donald Trump ने भी गलत जानकारी पेश की थी तो उनका तो Twitter account ही उड़ा दिया गया था। अमेरिका ने कोई एक्शन लिया था Twitter के खिलाफ? नहीं लिया था ना। तो फिर यह मोदी सरकार इतनी डरपोक क्यों है? क्यों यह आलोचना से इस कदर डरती है? और मैं आपको बतलाने वाला हूं यह पूरा WhatsApp वाला मामला क्या है, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा दोस्तों, इसका मामला कहीं ना कहीं हमारी निजता के अधिकार से है। यह मुद्दा क्या है? WhatsApp दरअसल केंद्र सरकार को दिल्ली हाईकोर्ट लेकर गई, क्योंकि केंद्र सरकार के एक नियम के मुताबिक जो भी WhatsApp में संदेश दिया जाता है उस संदेश की शुरुआत किसने की, यह WhatsApp को केंद्र सरकार को बताना पड़ेगा। WhatsApp क्या कह रहा है कि WhatsApp के अंतर्गत एक प्रावधान है जिसे हम एंड टू एंड एन्क्रिप्शन कहते हैं। उसके अंतर्गत आप किससे WhatsApp पर बात कर रहे हैं, आपकी क्या उनसे जानकारी आदान प्रदान हो रही है, यह किसी तीसरे पक्ष को नहीं पता चल सकती। मगर केंद्र सरकार चाहती है कि हम उसे हासिल करें। वो बातचीत जो आपके और किसी और के बीच में हो रही है, केंद्र सरकार उसे सुनना चाहती है, उसकी जानकारी हासिल करना चाहती है। WhatsApp इसलिए दिल्ली हाई कोर्ट गई। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस वक्त दोनों पक्ष कह क्या रहे हैं आपके स्क्रीन पर। WhatsApp का बयान, चैट को ट्रेस करने के लिए बाध्य करने वाला यह कानून WhatsApp पर आ रहे हर मैसेज का फिंगरप्रिंट रखने के बराबर है। अगर हम ऐसा करते हैं तो इससे एंड टू एंड एन्क्रिप्शन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा और यह लोगों के निजता के अधिकार का भी हनन होगा। इसके बाद WhatsApp ने दरअसल हाईकोर्ट में क्या कहा आपके स्क्रीन पर। इन नए नियमों में से एक को भारतीय संविधान में दिए गए निजता के अधिकार का उल्लंघन करने वाला घोषित किया जाए, क्योंकि यह सोशल मीडिया कंपनियों के सामने शर्त रखता है कि संबंधित प्राधिकरण के कहे जाने पर फर्स्ट ओरिजिनेटर ऑफ इंफॉर्मेशन यानी किसी सूचना को सबसे पहला साझा करने वाले का पता लगाया जाए। सरकार इस पर क्या कहती है दोस्तों? आपकी स्क्रीन पर यह हैं माननीय Ravi Shankar Prasad. वो क्या कह रहे हैं? एक बार फिर इन्होंने राष्ट्रवाद का सहारा लिया है। क्या कह रहे हैं Ravi Shankar Prasad आपकी स्क्रीन पर? भारत सरकार अपने सभी नागरिकों का निजता का अधिकार सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है, लेकिन साथ ही यह सरकार की जिम्मेदारी भी है कि वो कानून व्यवस्था बनाए रखें और राष्ट्रीय सुरक्षा सुनिश्चित करें। वो आगे यह भी कहते हैं कि सभी स्थापित न्यायिक सिद्धांतों के अनुसार निजता के अधिकार सहित कोई भी मौलिक अधिकार संपूर्ण नहीं है और यह उचित प्रतिबंधों के अधीन है। मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा कि क्या ऐसी सरकार पर विश्वास किया जा सकता है जो आलोचना को देशद्रोह मान दे?
मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, जब हाथरस में गैंगरेप और मर्डर हुआ था तब यह शख्स सिद्दीक कप्पन हाथरस का रुख कर रहा था और इस पत्रकार को आज तक उन धाराओं के अंतर्गत जेल में बंद कर दिया गया है जो आतंकवादियों पर इस्तेमाल की जाती हैं। वो आज तक जेल के अंदर है। पवन जायसवाल नाम के एक पत्रकार ने सिर्फ यह खबर की थी कि उत्तर प्रदेश के अंदर किस तरह से मिड डे मील स्कीम के अंतर्गत हमारे बच्चों को घटिया खाना दिया जा रहा है, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी। यह सरकार और इससे जुड़ी संस्थाएं आलोचना बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं। मैं जानता हूं आप क्या कह रहे होंगे कि आप WhatsApp पर विश्वास करेंगे, अपनी सरकार पर विश्वास नहीं करेंगे। बिल्कुल सही सोचा आपने, मैं अपनी सरकार पर विश्वास नहीं करूंगा। क्यों, मैं आपको बताता हूं। क्योंकि मेरी सरकार के आने वाली अंतर्गत तमाम संस्थाएं, ED, income tax, CBI, media, सब सरकार के सामने नतमस्तक हो चुकी हैं। यहां पर एक जज रिटायर होता है और अगले ही दिन सीधे राज्यसभा पहुंच जाता है। मुझे बताइए ना, मैं कैसे विश्वास करूं संस्थाओं पर? चुनाव आयोग आज की तारीख में इस सरकार के सामने नतमस्तक है। आप मुझसे यह कह रहे हैं कि मैं इस सरकार की संस्थाओं में विश्वास करूं? हकीकत यह है कि भारतीय जनता पार्टी का लोकतंत्र और उसके मूल्यों पर विश्वास उठता जा रहा है और हम इस बात को नजरअंदाज नहीं कर सकते। मैं आपको बताता हूं दोस्तों, राइट टू प्रिवेसी पर 24 अगस्त 2017, इस तारीख पर गौर कीजिए, Supreme Court का एक फैसला आया था। सरकार ऐसा लगता है कि इस फैसले को भी नहीं मानती है। फैसला क्या था आपकी स्क्रीन पर। 24 अगस्त 2017 को निजता के अधिकार के सवाल पर Supreme Court ने बड़ा फैसला सुनाया है। 9 जजों वाली Supreme Court की संविधान पीठ ने सर्वसम्मति से निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार बताया है। और ये किसके अंतर्गत दोस्तों? यह बताया गया था संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। पीठ ने आगे क्या कहा? पीठ ने कहा कि निजता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत दिए गए जीने के अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का हिस्सा है। यह किसी और का नहीं, यह Supreme Court का आदेश था। और आज यह सरकार क्या कर रही है बताइए? यह सरकार WhatsApp से वो जानकारी हासिल करना चाहती है जो आपके और आपके किसी दोस्त, आपकी पत्नी, आपकी गर्लफ्रेंड, आपके पेरेंट्स, उनके बीच जानकारी है। और ये किस बिना पर हासिल करना चाहती है? राष्ट्रवाद, राष्ट्र सुरक्षा। मैं आपको बतला दूं दोस्तों कि इन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर क्या किया है। आपकी स्क्रीन पर यह कौन है? Disha Ravi. Disha Ravi ने सिर्फ एक टूल किट शेयर किया था और वो टूल किट, वो जो टूल किट था दोस्तों, उसमें कोई जानकारी नहीं थी। उसके बिना पर उन्होंने इसे अरेस्ट कर दिया। उस टूल किट में सिर्फ इतना था कि किसान के आंदोलन में हम लोग क्या-क्या करें, क्या-क्या कदम उठाएं। उनकी बातचीत हो रही थी क्लाइमेट पर जो स्पेशलिस्ट हैं, ये महिला, ये लड़की Greta Thunberg से। इस बिना पर Disha Ravi को गिरफ्तार कर लिया गया।
इस सरकार को बिल्कुल भी विश्वास नहीं है निजता के अधिकार, आपके अपने अधिकारों पर। तो फिर आपको क्या लगता है, WhatsApp सही है या यह सरकार सही है? और एक और बात आपकी स्क्रीन पर, क्या आप जानते हैं दिसंबर 2018 को मोदी सरकार एक ऐसा कानून लेकर आई थी जिसमें 10 एजेंसीज को यह अधिकार था कि वो आपके कंप्यूटर की जानकारी पर नजर रख सकें, उसे खंगाल सकें। मैं जानता हूं कि यह कानून जो था वो कांग्रेस के वक्त बनाया गया था, मगर कांग्रेस ने उसे लागू नहीं किया, इस सरकार ने इसे लागू किया, यह करने की कोशिश की। यह सरकार लगातार Supreme Court के उस आदेश का उल्लंघन कर रही है, यह लगातार निजता के अधिकार को कुचलना चाहती है। आज मैं आपसे एक सीधा सवाल पूछना चाहता हूं, ऐसे में गलत कौन है बताइए ना। प्रधानमंत्री ने 2012 को कहा था, क्या कहा था? 2012 को उन्होंने कहा था कि देखिए Twitter पर जो है कांग्रेस की आलोचना करने पर कुछ पत्रकारों को ब्लॉक किया जा रहा है। अरे यहां तो आलोचना करने वाले पत्रकारों को आप जेल में डाल देते हैं, उनके खिलाफ आप गैर जमानती वारंट की धाराएं लगा देते हैं, ढेरों ऐसी मिसाल हैं, एफआईआर दर्ज कर देते हैं उन पत्रकारों पर जो लोग सिर्फ इस देश की जनता के मुद्दों को उठा रहे होते हैं। आपको किसने अधिकार दिया कि आज की तारीख में आप मेरे निजता के अधिकार के बारे में बात करें? आप उसका मॉरल राइट, उसका नैतिक अधिकार आप खो चुके हैं। और आज बोल के लब आजाद हैं तेरे में जो दूसरा अहम मुद्दा है वो बहुत मायने रखता है दोस्तों, वो है Ramdev का अहंकार। Ramdev अपने इस अहंकार के अंतर्गत तमाम हदों को पार कर रहे हैं और अब इस बयान को देखिए, सुनिए। इस बयान में यह शख्स कह रहा है किसी के बाप की हिम्मत नहीं है कि मुझे गिरफ्तार कर सके। सुनिए इस बात आदमी को।
अब उनके खैर अरेस्ट तो किसी वो जो है उन, उन, उनका उनका बाप भी कोई नहीं कर सकता स्वामी Ramdev को। <laughs> लेकिन एक शोर मचा रहे हैं कि quick quick arrest Swami Ramdev, quick arrest Swami Ramdev. कभी कुछ चलाते हैं, कभी कुछ चलाते हैं, कभी ठग Ramdev, कभी महाठग Ramdev, कभी जो है <laughs> कभी गिरफ्तार Ramdev. अब चलाते रहते, चलाने तो तुम अपने लोगों को भी थोड़ा सा बीच बीच में अब ये प्रैक्टिस हो गई है ट्रेंड चलाने की।
दरअसल इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने उनके खिलाफ देशद्रोह के मुकदमा दर्ज करने की बात की है। क्यों? क्योंकि Ramdev वैक्सीन्स को लेकर गलत जानकारी कर रहे हैं, देश की जनता को भ्रमित कर रहे हैं। मृत डॉक्टर्स, कितने लोग मारे गए उसको लेकर गलत जानकारी पेश कर रहे हैं कि अब तक दस हजार डॉक्टर्स मारे गए हैं जिन्होंने वैक्सीन ली है।
IMA ने उन पर एक हज़ार करोड़ का मुकदमा भी दर्ज किया है। और क्यों मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि Ramdev अपने समर्थकों के बीच बैठकर मेरे डॉक्टर्स का मजाक उड़ा रहे थे। किस तरह से, आप खुद देखिए दोस्तों, ये शर्मनाक बयान जिसमें वो डॉक्टर्स को का पहले मजाक उड़ाते हैं, टर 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 बोलते हैं, फिर कहते हैं एक हजार डॉक्टर्स मारे गए वैक्सीन लेने के बावजूद, जो गलत जानकारी है, लोगों को भ्रमित कर रहा है यह आदमी। सुनिए क्या कहा था उन्होंने।
तीसरा बोला मुझे डॉक्टर बनना है, टर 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 करते रहते, टर बनना है, टर डॉक्टर। एक हजार डॉक्टर तो अभी कोरोना की डबल वैक्सीन लगाने के बाद मर गए। कल क्या समाचार है? कितने? एक हजार डॉक्टर डबल वैक्सीन लगाने के बाद भी मर गए। अपने आप को ही नहीं बचा पाई, वो कैसी डॉक्टरी? तो मैंने कहा डॉक्टर बनना है तो स्वामी Ramdev जैसा बन, जिसके पास में कोई डिग्री नहीं और सबका डॉक्टर है। Without any degree, with divinity, with dignity, I am a doctor.
और ये Ramdev खुद इतने डरपोक हैं कि जब मैंने उनसे सवाल किया NewsClick पर, आपको याद होगा दो दिन पहले मैंने Ramdev पर एक कार्यक्रम किया था, मैंने उनसे सवाल किया पूरी शालीनता से। आज भी जब मैं उनसे बात कर रहा हूँ तो Ramdev जी आप कह के बात कर रहा हूँ। हालाँकि आपने जो मेरे डॉक्टर्स की बेइज्जती की है, आप जो जनता को दिग्भ्रमित कर रहे हैं, आप वो अधिकार खो चुके हैं, मगर फिर भी मैं आपको जी के तौर पर बुलाऊँगा। आप देखिए दोस्तों, मैंने उनसे सवाल किया और यहां देखिए इन्होंने मुझे ब्लॉक कर दिया। यह है इस आदमी की सहिष्णुता, यह है इस आदमी की कमजोरी। आज मैं पूछना चाहता हूँ Ramdev जी, यह कायरपना नहीं है तो क्या है? मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि AIMS ने क्या बयान दिया है जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर है। हम आधुनिक चिकित्सा पेशेवरों के प्रतिनिधि कहना चाहते हैं कि हम अस्पतालों में आने वाले लाखों लोगों के उपचार में आईसीएमआर या राष्ट्रीय कार्यबल के माध्यम से स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी दिशा निर्देशों तथा प्रोटोकॉलों का पालन करते हैं। अगर कोई दावा कर रहा है कि एलोपैथिक दवाओं से लोगों की जान गई है तो यह मंत्रालय को चुनौती देने का प्रयास है जिसने हमें उपचार के लिए प्रोटोकॉल जारी किया है। यानी कि सीधा हमला Ramdev किसी और पर नहीं, स्वास्थ्य मंत्रालय पर कर रहे हैं। और अगर आप स्वास्थ्य मंत्रालय पर हमला कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं मोदी सरकार पर हमला कर रहे हैं। ऐसे में जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले सुनाया, जिसमें Ramdev ये कह रहे हैं कि किसी के बाप की हिम्मत नहीं है मुझे गिरफ्तार करने की, ये तो करारा तमाचा है मोदी सरकार के मुँह पर। मैं मोदी सरकार से पूछना चाहता हूँ कि आप ऐसी बेइज्जती क्यों बर्दाश्त कर पाते हैं? और Ramdev जी, मैं बतलाना चाहता हूँ कि आप कितने बड़े बहादुर हैं। ये देखिए, यहाँ पर इन्हें आप सलवार कमीज में देख रहे हैं। 2011-12 को ये लोग ये काले धन को लेकर इन्होंने रामलीला मैदान में एक आंदोलन किया था। जब पुलिस ने छापा मारा था तो अपने हजारों समर्थकों को छोड़कर ये औरतों का लिबास पहनकर भाग खड़े हुए थे।
और पीछे सरोज नाम की एक कार्यकर्ता की मौत हो गई थी। अपने कार्यकर्ताओं को छोड़कर यह भाग गए थे। मैं आपसे बताना चाहता हूं ना कि जितने बड़े-बड़े आंदोलन हुए हैं, कहां पर, कहां पर नेताओं ने अपने कार्यकर्ताओं को छोड़ा है? Ramdev जी बताइए ना, आपकी इस हरकत को मैं कायराना ना मानूं तो फिर क्या मानूं? हम्म, ये कायराना ही है जब आप बीच रात को भाग जाते हैं, जब आप मेरे डॉक्टर्स पर हमला करते हैं। आगे क्या कहा है IMA ने, मैं आपको बताता हूं। आज की तारीख तक और उसकी रजिस्ट्री के अनुसार कोरोना वायरस की पहली लहर में सात सौ तिरपन डॉक्टर्स की मौत हो गई थी और दूसरी लहर में पांच सौ तेरह चिकित्सकों ने जान गंवाई। उसने कहा कि पहली लहर में किसी को कोरोना वायरस का टीका नहीं लगा था और दूसरी लहर में जान गंवाने वाले अधिकतर लोग अनेक कारणों से टीका नहीं लगवा पाए थे। यह कह रहा है IMA. आज मैं मोदी सरकार से कुछ सवाल पूछना चाहता हूं बाबा Ramdev को लेकर, क्योंकि मैं कहना चाहता हूं दोस्तों, अब भी मोदी सरकार इस शख्स को बचाना चाहेगी। इसलिए मेरे ये चार सवाल आपकी स्क्रीन पर। Ramdev की जगह किसी और ने अगर यह बयान दिया होता जिसमें वो ये कह रहे थे कि किसी के बाप की हिम्मत नहीं है, या किसी ने यह कहा होता कि एक हजार, दस हजार डॉक्टर्स की मौत हो गई टीका लगवाने के बावजूद, किसी ने एलोपैथिक मेडिसिन का मजाक उड़ाया होता, वो भी कोरोना के बीचों बीच, अब तक इस सरकार ने उन पर देशद्रोह का मुकदमा कर दिया होता। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अगर किसी और ने यह बयान दिया होता तब आप क्या करते? Ramdev पर आखिर अंकुश क्यों नहीं? दूसरा सवाल, Ramdev आखिर क्यों डॉक्टर्स की तौहीन कर रहे हैं? तीसरा सवाल, कोरोना काल में जनता को क्यों भ्रमित कर रहे हैं? चौथा सवाल, कोरोना काल में डॉक्टर्स का ओहदा किसी सैनिक से कम नहीं, फिर अपमान क्यों? क्योंकि यह सरकार तो राष्ट्रवाद पर खेलती है। हम्म, हमारे जवान शहीद हो जाते हैं पुलवामा में, वो उनकी शहादत पर भी वोट मांगते हैं। याद है आपको प्रधानमंत्री मोदी ने क्या कहा था कि क्या आपका वोट पुलवामा में मारे गए शहीद पर मिल सकता है क्या? अगर IMA के इस आंकड़े को माने तो इस चरण में 513 डॉक्टर्स की मौत हुई है और पहले फेज में सात सौ तिरपन डॉक्टर्स की मौत हुई है, यानी कि करीब 1300 डॉक्टर्स मर चुके हैं, 1300 शहीद। Ramdev इन शहीदों का अपमान कर रहे हैं। क्या मोदी सरकार आंखें मूंदे बैठी रहेगी? बताइए, बताइए, है इस सवाल का जवाब? आप Ramdev के भक्त हो सकते हैं दोस्तों, मगर यही डॉक्टर्स आपको बचाएंगे। क्योंकि अगर Ramdev की बात सच्ची होती तो इनके अपने एक मुलाजिम सुनील बंसल की कोरोना से मौत ना हुई होती। आप जानते हैं इनका एक एम्प्लॉय है, इनके एक एम्प्लॉय थे, उनकी कोरोना से मौत हो गई। तो मैं ये पूछना चाहता हूं, इन्हें कोरोनिल क्यों नहीं दी Ramdev ने? कोरोनिल से क्यों नहीं बचाया गया सुनील बंसल को? और यही नहीं, 2019 में ये क्या नाम है उसका, वो हां बालकृष्ण, इसने All India Institute of Medical Sciences में अपना इलाज करवाया था। क्यों?
वहाँ पर क्या pantanjali की दवाएँ दी गई थी? नहीं दी गई थी ना। तो फिर क्यों गए थे तुम AIMS? फिर उस वक्त क्यों विश्वास है? और खुद Ramdev कई बार अस्पताल जा चुके हैं अपनी दवाइयाँ बेचने के लिए, pantanjali के प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए। तुम बार बार मेरे डॉक्टर्स का अपमान कर रहे हो, और अपमान तो कर ही रहे हो, तुम देश की जनता को एक गलत संदेश दे रहे हो। क्या मुझे आपको बतलाने की जरूरत है कितने लोग मारे गए हैं, कितने लोग मारे गए हैं कोरोना से? Newyork times की एक खबर के मुताबिक, जो अब आपके स्क्रीन पर मैं आपको बताने वाला हूँ, इस पर राहुल गांधी ने ट्वीट भी किया है दोस्तों कि एक कंजर्वेटिव Newyork times की इस खबर के मुताबिक, एक कंजर्वेटिव एस्टिमेट के मुताबिक, यानी कि कम से कम 6 लाख लोग मारे गए होंगे, और सरकार का आंकड़ा 2.5 लाख का है, और ज्यादा से ज्यादा करीब 42 लाख लोग मारे गए होंगे। और मेरा मानना है दोस्तों कि असल आंकड़ा इसी के बीच कहीं होगा। यह भी हो सकता है कि 42 लाख लोग मारे गए हों Newyork times की इस खबर के मुताबिक, मगर यह भी सच है कि इन आंकड़ों को दबाया जा रहा है। मैं आप पर छोड़ता हूँ दोस्तों कि डॉक्टर्स सही हैं या Ramdev सही हैं, यह मैं आप पर छोड़ता हूँ। बोल के लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। Abhisar शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।